Hello guys, what's up, I hope you are doing fine, this is Meir Vahid and today I will discuss with you some important issue related to current affairs, right, जो के काफी टाइम से news में चल रहा है, तो आज इसके analysis में लेकर आया हूँ, related to black fungus आपने नाम सुना होगा, ठीक है black fungus क्या है, कैसे covid-19 patients को effect करता है, ये किस किन पार्किन किन पार्स को डिमेज करता है, और health ministry जो है, वो इसके बारे में क्या बता रहा है, और black fungus जो इसका दूसरा नाम क्या है, म्यूक और mycosis जिसको बोला जाता है, ठीक है, किस से फैलता है, स्प्रेट किसे है, स्प्रेट किसे है, इसके क्या क्या है, और किस कैसे इसको हम prevent हो सकते हैं, और इसका treatment क्या है, ये सब कुछ हम जानेंगे इसमें, तो that means आप expect कर सकते हैं एक question इसमें, क्योंकि काफी ज़्य जाएगा, तो यहां से आपको question बनेगा, case में तो 100% है, ठीक है, question पूछ सकते हैं, ये कि SSB में question पूछ सकते हैं, क्यों current आपके syllabus में है, national, international importance, तो पूछ चाहेंगा आपको question, और पता भी होना चाहिए, चल क्या रहा है, आसपास अभी, ठीक है, I am presenting this lecture series through वहीत सर्स अकाड point of discussion क्या है, जरना है हमें, ये क्या होता है, black fungus, दूसरा नाम अगर आपको question में पूछा जागा है, कि black fungus जो है, इसका दूसरा नाम क्या आपको बोलना है, mucor mycosis, याद रखना है, और ये किन patients में देखने को मिल रहा है, अभी COVID-19 patients को, ऐसा क्या है कि COVID-19 patients में देखने को मि याद रखना है, it's a fungal infection, number second, आपको याद रखना है, ये किनकिन organs को effect करता है, आपको बोलना ही कुछ vital organs मारे पास है, एक सेकंड हा, like, brain की बात करेंगे, और कुछ internal damage, ear का internal damage हो सकता है, nose इसमें involved होती है, throat इसमें involved होता है, और mouth इसमें involved होता है, यहां तक यह point आपको समझ होना चाहिए, यह एक fungal infection है, सबसे पहला point, ठीक है, दूसरा जो है, यह bacterial नहीं है, मैंने क्या बोला, यह fungal है, दूसरा मैंने क्या बोला, आपको किनकिन parts को यह damage करता है, आपको बोलना है, brain और ear, nose, throat, mouth जो होता है, इसको involved हो जाता है, यह contagious नहीं है, ठीक है, contagious disease नहीं है, यह spread नहीं होता है, इस तरीक से contact होने से spread नहीं होता है, यह आपको यादन, it is not contagious, ठीक है, यह आपको पता होना चाहिए, फिर कुछ prevalence यह आपको जानने के जरूरत नहीं है, ठीक है, underlying cause, यह आगे मैं बता देता हूँ, cure किस तरीक से किया जाता है, आगे देखते हम, ठीक है यहाँ पर आप याद रख से क्यूर में, main line of treatment is antifungal drug, एक drug use किया जाता है, जो डॉक्टर्स हैं, जो एनलिस्ट्स हैं, वो क्या बता रहे हैं, उन्होंने बोला कि, एक drug का नाम इन्होंने बता है, एक drug हैं, जिसका नाम है, amphotresin B, याद रखना है, amphotresin B, जो है, इसका ना हैं, इस drug का, जो के बोला जाए, एक antifungal drug है, जो patients को हम दे सकते हैं, ठीक है, आगे देखेंगे, मैं आपको मोटा मोटा यह बता रहा हूँ, यहाँ पर most important point बनता है, जो आपको याद रखना है, जो union government जो है, ठीक है, इसने क्या क्या, ask the states to declare mucor mycosis, the fungal infection, being reported in COVID-19 patients as epidemic, इस को declare किया गया है, union ministry ने, union health ministry ने, इसको declare क्या किया है, उसने बोला कि जो यह fungal disease, जो है, black fungus जो है, जो यह mucor mycosis, जो है, इसको declare किया जाए, क्या, epidemic, आरे यह बात समझ, किन मैं, in COVID-19 patients के अंदर, I hope यह बात आपको समझ आ रही होगी, ठीक हैं, बाकि यह जो भी है, यह इन नहीं है, लेकिन जानना है, यह disease है, तो है क्या, जो यह mucor mycosis जो है, इसके बारे में जानना है, mucor mycosis is a rare, but serious infection, यह बहुत कम है, लेकिन serious है, जिसको patients को हो जाता है, तो थोड़ा सा, जो है, उसको काफी ज़्यादा care करना पड़ता है, उसको बहुत ज़्यादा careful रहना पड़ता है, that is caused by a group of molds, सबसे पहला यहाँ पर आपको याद रखना है, यह rare है, बहुत कम देखने को मिल रहा है, but serious infection है, लेकिन group of molds की वज़ा से होता है, काज इसका याद रखना है, molds का group, different molds होते हैं, इसमें से एक group ऐसा होता है, जिसकी वज़ा से क्या होता है, mucor mycosis, म Fungal disease बोलते हैं, नम दिया जाता है, mucor mycosis, colloquially termed as black fungus, इसको नम दिया गया, black fungus, ठीक है, यह भी आपको याद रखना है, ठीक है, colloquially, ठीक है, हाँ, चलो, mucor mycosis, largely effects people who have health problems are used medicines that depress the body's ability to combat germs and illness, अब किन persons में हो जाता है, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना हैं आपको, यह उन population को effect करता है, उन लोगों को effect करता है, जिनको health problems है, यह जो वो medicines use करते हैं, अगर किसी को infection already हुआ है, फिर वो क्या करता है, फिर वो medicines खा लेता है, क्यों medicines काता है, so that वो उसको disease हो चुकी है, उसको fight करने के लिए, तो जो already जो patient है, जिसको already infection हुआ है, उन ही patients को ज्यादा तर इसका effect देखने को मिल रहा है, आर यह बात समझ, जिनको already health issues चल रहे होते हैं, it reduces the ability to fight, अब क्या होता है, अगर यह होगा, black fungus किसी patient को होता है, यह fungal disease अ attack करता है, कोई भी bacteria आजाएगा, कोई भी virus आजाएगा, यह कुछ भी आजाएगा, तो उसको बिमार होने के chance से ज़्यादा होते हैं, क्योंकि अगर वो already black fungus का शिकार देखने को मिल रहा है, यह अगर अभी covid-19 patients हैं, आपको already पता हैं, covid-19 patients को पहले virus हैं, तो वो already medicines खाते है हैं, किसलिए, drugs ले लेते हैं, किसलिए, so that वो उस infection से बच जाए, वो उस virus को against उसको खतम किया जाए, तो that में उनका immune system जो already weak हो चुका है, तो that में यहाँ पर देख साथ तो black fungus का भी effect देखने को मिल रहा है, ठीक है, उन patients में, it most commonly afflicts the sinuses or lungs after inhaling fungal spores from the ear, बहुत सारी reasons बताए जाते हैं, जो fungal spores होते हैं, वो अगर आ जाते हैं एक person के अंदर, तो क्या हो जाता है, उसके sinuses जो होता है, उसका brain जो होता है, वो involved हो जाता है, और lungs भी involved हो जाते हैं, यह ear से spread हो जाता है, याद रखना, अभी आगे detail में ब कोई wound आ जाता है, कोई जखम थोड़ा सा cut लग जाता है, कोई जखम लग जाता है, ठीजा, या कोई burn, आपका हाथ burn हो जाता है, आपके skin burn हो जाते हैं, तो उसकी वज़ज़ से भी ये pores आ जाते हैं, और फिर आपके skin के उपर आके, क्या हो जाएगा, ये एक आपको fungal disease में convert कर जाएगा वो आपको spread हो जाएगा फिर ठीक है और यह fungus क्या करता है यह आपके skin के अंदर enter हो जाता है it can also affect the brain यह brain को भी effective करता है याद रखना मैंने पहले बोला था कौन-कौन से organs को यह involve कर लेता है ठीक है उसके बाद कुछ persons ऐसे होते हैं जिन में diabetes melletist ठीक है दो diabetes होते हैं एक होता diabetes melletist एक होता diabetes insipidus वो जिन persons के जो persons जो population जिनका uncontrolled diabetes melletist है मतलब जिनकों पहले से diabetes है उनको chances होते हैं यह phungal disease होने का यह black fungus का problem देखने को मिल रहा है ठीक है यह आपको यह मैं पूरा आपको बता रहा हूं to the point जो आपको जहन में होना चाहिए warning signs include headache अब देखो आपको कैसे पता चलेगा मुझे फंगल disease है या covid-19 जैसे आपको बोड़े symptoms क्या क्या देख रहा है तो आपको पता चलना चाहिए अगर आपको headache देखने को मिल रहा है आपको headache हो है ठीक है आपको breathing में issues हो रहे हैं आपको headache भी हो रहा है at the same time आपको fever भी देखने को मिल रहा है तो that means somehow आप ये बोल सकते हैं इस situation में आपको covid-19 भी हो सकता है क्योंकि same symptoms आप covid-19 में भी देख सकते हो आप breathlessness होता है वहाँ पर ठीक है coughing उसमें भी होता है fever उसमें भी होता है headache उसमें भी होता है brain नोज वोज जो इसमें इन्वाल होता है ठीक है it can infection it can it is an infection in the sinuses that can spread to the brain उसके बाद वो sinuses में आके फिर कहां पहल जाएगा आपको बोलना ये brain तक भी इसका impact देखने को मिलेगा it is the most common in people with uncontrolled diabetes उन लोगों में ज्यादा तर देखने को मिल रहा है कौन सा रिनो सेरीब्रल मार्को म्यूक और माइकोसिज उन पापपलेशन में उन लोगों में देखने को मिल रहा है जिन में uncontrolled diabetes मिलेट्स मैंने अभी बोला and in people who had who have had a kidney transplant जिनको kidney transplant किया गया है उनमें भी ये खत्रा देखने को मिलेगा इसलिए मैं बोल रहा है अगर ऐसे कलने की जरुरत नहीं है क्योंकि यह कहीं पर भी कहीं भी टापक जाएगा किसी के साथ भी तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है अलड़ी hospitals में भी space नहीं है oxygen cylinders भी वैसे बहुत कम पढ़ रहे है ठीक है space का problem है beds की problem है तो इससे अच्छा है कि आप गर में रहो शांते से रहो अच्छे तरी एक साफ सफाई hygiene का खासकर खयाल रखो तो आप जो है जब तक कि यह time period भी चला जाए क्योंकि हर time period जो होता है अगर कोई खतरना time period भी होगा ठीक है वो भी निकल जाता है अच्छा time भी होता वो भी निकल जाता है बाट इस time हमें करना क्या चाहिए करना यह चाहिए कि जो world health organizations के जो preventive majors हैं या world health organization है जो जो हमें दिया है कि क्या क्या steps लेने चाहिए बशने के लिए वो हमें कर लेना चाहिए हमें अपना जो अपने मर्ज से नहीं कर लेना चाहिए जो भी हमें अपने मन में मन के हसाफ से वो नहीं चलता है इस चीज में उसके बाद pulmonary मतलब होता है जो lungs को effect करता आपको पता ही है it is the most common type of muc or mycosis in people with cancer and in people who have head transplant or the stem cell transplant अगर उनको stem cell transplant है कोई organ transplant है ठीक है तो यहां किसी patient में अगर cancer already है तो उसको यह जादा तर देखने को मिल रहा है आप यह भी include इसमें कर सकते हो lungs जो होते हैं जैसे आपने देखा भी हो कि तब breathe lessness problem आ जाएगी जैसे covid-19 patient में double नमूनिया हो जाता है तो वह same आप यहां पर आप देख सकते हैं इसको बोला जाता है pulmonary mucor mycosis आप देख सकते हो उसके बाद एक और इसका type ही है gastrointestinal मतलब इंस्टाइनल में involved हो जाता है it is more common among young children than adults यह जनरली children में देखने को मिल रहा है than adults ठीक है especially premature and low birth weight infants less than जिनका weight कम होता है जो already जो है जिनका बर्त हुआ है उनका weight भी कम होता है infants में भी देखने को मिल रहा है less than one month age who have had antibiotic surgery इन में भी देखने को मिल रहा है उसके बाद होता है cutaneous cutaneous आपको पता है skin की बात की जा रही है skin की बात की जा रहे है इसको कीटिनियुस मार्को म्यूको कॉर माइकोसिस ठीक है occurs after the fungi after the fungi enters the body through the breaks in the skin अगर आपके skin में कोई कट होगा कोई बर्न होगा ठीक है तो वहां उससे भी पोर जो होता है फंगल पोर जो होता है यह आपके skin के अंदर चल जा सकता है और उसकी वज़े से आप इंफेक्ट ह हो सकते हैं for example after surgery किसी को surgery हुई है वहां पर भी problem है कोई burn होता है कोई cut होता है skin trauma जो होता इसमें भी देखने को मिल रहा है ठीक है it is most common among the people who had who do not have weakened immune system ठीक है who have weakened who do not have weakened immune system यह छोड़ो अपस इतना आपको याद रखना है तीसरा है फिप्ट जो है that disseminated mucor mycosis it occurs when the infection spreads through the blood stream यह इसको यह तब commonly affects the brain इसमें क्या होता है brain involved होता है याद रखना brain involved होता है दूसरा but also can affect other organs such as spleen heart or skin को भी involve करता है यह आपको याद रखना है spread up milk or mycosis जो है इसका spread होता कैसे है यह जानना जरूरी है स्टूरी आप उन चीज़ों से बचसकते हो फिर people can spread black fungus on coming in contact with the spore अगर आपके पास जो environmental इन्वारमेंट में जो होते सपोर जो होते है वह सपोर अगर आपके contact में आते आपके skin के contact में आते हैं तो आपको जो है इसकी वज़ा से जो है यह black fungus spread होता है याद रखना in contact with spores मैंने बोला यहाँ पर in case of the lungs are sinus infection lungs infection or sinus infection the person can be infected after inhaling the spores from the ear अगर आपने mask नहीं पहना है तो that means जो environment atmosphere में spores होंगे तो वो आप inhale करोगे आपके nostrils के through या we can say आपके mouth के through lungs में चला जाएगा तो आपको क्या हो जाएगा lung infection हो जाएगा a skin infection can occur also funks into the skin through the scrap burn or other skin के through भी हो सकता अगर आपकी injury है cut है या burn है उसके जरीए से भी spread होता है they are more common in soils than in air ठीक है कौन से यह जो spread जो होता है common जो होता है in soils than air and in summer and falls in winter summer में ज्यादा common होता है and fall than in winter ठीक है और spring तो याद रखना है यह common होता है summer में ज्यादा देखने को मिल रहा है कौन सा यह fungal disease जो है these fungi are not harmful to most people but for people who have weakened immune system सभी लोग इससे infect नहीं होते हैं सभी लोग जो होते हैं उनके लिए harmful नहीं रहता है बाट वो लोग जनका already immune system weak है वो किन में देखने को मिल रहा है already covid-19 patient में immune system already weak होता है क्योंकि वाइरस ने already attack किया होता है यहां से अगर फंगल बे आएगा तो automatically फंगल को आसान होता है क्योंकि वो फंगस के साथ fight ही नहीं कर पाता है उसका immune system तो that means उन patients में ज्यादा तर ये problematic technique को मिल रहा है breathing में problems आ जाती है इसकी वज़े से symptoms मैंने आपको थोड़ा सा पहले breathe बताया था यहां पर मैं थोड़ा और बताता हूँ symptoms यह पूरा मैं analysis लेकर आता हूँ आपके जहन में राएगा these include pain and redness around the eyes eyes में pain होगी आपको यहां आपको redness eyes में देखने को मिलेगा nose भी red हो जाएगे fever देखने को मिलेगा head a coughing हो जाएगे shortness of breathing problem होगी bloody vomit होगा and altered mental status यह मैंने आपको पहले बताया warning signs can include ठीक है tooth egg ठीक है loosening of teeth teeth में देखने को problem ठीक है double vision with fan यह problem भी देखने को मिलेगा ठीक है disseminated muc or mycosis typically occurs in people who are already sick from other medical conditions so it can be difficult to know which symptoms are related to mark so अभी देखो जुनको covid-19 patient जो है ना उनको वही similar symptoms आपको देखने को मिलेगा जो कि इसको black fungus के symptoms भी वही देखने को मिलेगा अब पता ही नहीं बहुत difficult होता है कि एक patient में muc or mycosis है या नहीं है अगर वह covid-19 patient है तो फिर बोला जाता है कि अभी देखने को मिल रहा है कि हाँ identify करते हैं बहुत difficult तरीके से तो यह पता चल रहा है कि हाँ जो आपके covid-19 patient जो है वह black fungus का भी शुकार देखने को मिल रहा है ठीक है क्योंकि symptoms जो है सेम है आप देखो breathlessness की problem covid-19 में भी देखने को मिल रहा है और इसमें भी यह है headache उसमें भी fever इसमें भी throat का problem इसमें भी देखने को मिल रहा है हर एक चीज़ आल्मोस्ट सेम है patients with disseminated infection in the brain can develop a mental state change on coma patient जो हता है को कॉमा problem देखने को मिल रहा है mental status जो है उसका वो क्या हो जागा change देखने को मिल रहा है question है फिर यह fungus पाए कहां जाते है अगर fungus तो है है कहां पर mucor mycosis is caused by a group of molds called mucor mycosis यह मैंने आपको बोला है mucor mystees की वाज़ा से होता है इसको याद रखना examination point of view के लिए it is naturally found in air water and even food में भी देखने को मिलेगा air में भी water में भी मैं आपको एक example दिखाऊंगा अब ब्रेड आपने देखियो कोई bread bread के उपर आप mold देखते हो ना अगर काफी time की bread है आपको आप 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 आज क्या करना ब्रेड का piece एक लेना उसमें water डाल देना water के drop फिर दो तीन तीन आइसे रखना आप देखना उसके उपर वह पूरा white color आ जाएगा ठीक है पूरा white color आ जाएगा तो वह fungus होता और कुछ नहीं मैं दिखाता हूँ आपको image एक सुर्श आपको के लिए देखो यहां पर देखो यह कुछ नहीं है यह फंगस्य है mold बोल सकते हो ठीक है इस तरह किसे को क्या होता है face का देखो skin इसका देखो किस तरह किसे क्या है यह आप देख सकते हो ठीक है तो बहुत सारी image से हैं तो मैंने यहां पर image नहीं लाया यहां पर बट आप थोड़ा से imagine कर सकते हो बहुत बुरी कोविड 19 तो फिर भी ठीक है इनसान फिजिकली तो लग रहा है देखने लाइक होता है लेकिन इसमें चो होता है पूरा system होता है face भी देखने लाइक नहीं होता है nose भी देखने ला लाइडी सिम्टम्स हां स्किन यह मैंने बोला स्किन का भी बोला मैंने ठीक है अलड़ी स्किन मेडिकल हो गए उसके बाद पेशिंट्स इसमें इंफेक्शन ब्रैन ब्रैन भी इन्वाल इसमें होता है वेर आर दीस फंगस फॉंड मा म्यूक और माइको इसकाज़ बाइक ग आपको लेकिन हम थोड़ा सा जानेंगे एक दो मिनट में कि म्यूक और माइको से कोविड-19 पेशिंट्स में इफेक्ट इसको देखने को मिलेगा पेशिंट्स वो पेशिंट्स जिनमें डियाबीटीज जादा है डियाबीटीज मिलेट इस और एड़ एड़ रिसिक आप कोंट्रेक्टिंग कोविड-19 वेन दिस आकर्स दे आट्रीटेड विच स्टिरोइड्स विच कंप्रोमाजिस दियर इम्मुनिटीज यह कोविड-19 पेशिंट्स में देखने को मिल रहा है यह देखने को मेरा उन पेशिंट में जिनको डियाबीटीज देखने को हाई लाव पर ठीक है मूक और माइकोसिस डाक्टर्स का यह कहना है कि स्टिरोइड सागर यूज करें यह म्यूक और माइकोसिस के लिए एक्शुगर का रूल करता है यह आपको इतना जानने की जूरत नहीं बस यहाँ पर जानो ब्लैक्फॉंस डीजिस एन एडिशनल बडन ओंद दूसरा है black fungus यह एक additional बढ़न रहता है country के ओपर that is already grappling with more cases and fatalities during the second way of the COVID-19 यह तो पता ही आपको why and how it affects COVID-19 patients during and post recovery अगर COVID-19 patient है सपोज कोई COVID-19 patient अभी COVID-19 का positive patient है उसके time पे इस time पे और जब वो recover हो जागा उस time पे क्या दियान रखना है medicines used in treating COVID-19 tend to bring down the count of lymphocytes ठीक है जो medicines use किया जाता है COVID-19 tend to bring down उसके क्या होता है लीफोसाइट का count जो होता है reduce देखने को मिला है लीफोसाइट क्या होते हैं आपको याद मैंने बोला था आपको हमारे पस blood cells होते हैं WBCs RBCs होते हैं और लीफोसाइट होता है लीफोसाइट जो होते हैं और one of the three types of white blood cells मैंने बोला था WBCs RBCs red blood cells और WBCs white blood cells के भी अंदर बहुत सारे types है ठीक है एक होता है lymphocytes तो लीफोसाइट किसका part है आपको बोलना ये एक type है किसका लीफोसाइट का whose job is to defend our body against disease causing pathogen such as bacteria अब ये लीफोसाइट का रोल क्या होता है ये हमारी बोड़ी को बचाता है defend करता है defense mechanism एक create करता है कि अगर हमें कोई भी bacteria कोई भी infection कोई भी viral disease कोई भी parasite अगर हमारी बोड़ी को infect करता है तो उसको उसको defense mechanism कोई प्राइट करता है defense का रोल कोई प्राइट करता है जो ये लीफोसाइट सोते याद रखना इसलिए इसका होना बहुत ज़्यदा ज़रूरी है और जब इन्ही लीफोसाइट का count जब decrease हो जाएगा COVID-19 से या fungal हम बोलते है अगर इन्ही लीफोसाइट का count decrease हो जाएगा तो definitely हमारा immune system weak हो जाता है the reduced count of lymphocytes leads to a medicinal condition called as lympho lymphonia ठीक है जो बोला जाता है lymphopenia याद रखनो ठीक है अगर यही lymphocytes का count हमारी body के अंदर reduce होता है ठीक है WBC का count reduce होता है एक condition होती है medical condition होती है जिसको बोलता है lymphopenia इसको बोला जाता है making way for opportunity fungal infection in COVID-19 patients जिसकी वज़ा से COVID-19 patients में क्या खत्रा होता है COVID-19 patients में क्या खत्रा होता है आपको बोलो fungal disease का खत्रा है मैं फिर से repeat कर रहा हूँ बोला जाता है हमारी body में different types of cells होते है उसमें से WBCs होते है WBCs में एक type आता है जिसको बोलता है lymphocytes ये lymphocytes एक dependence mechanism create करता है ये बचाता है हमारी body को अगर कोई भी virus होता है कोई भी fungal disease होती है कोई भी parasite होता है कोई भी bacteria तो उसको यहाँ से बचा देता है हमारी body को prevent करता है लेकिन अगर COVID-19 patient already है ठीक है उसका immune system already weak है उसमें जो है lymphocytes count कम है तब ही तो उसका immune system weak है लेकिन जब उसका immune system already weak है जब black fungus आ जाता है वो black fungus automatically उसको attack कर लेता है क्योंकि उसका immune system weak है वो black fungus को जो है lymphocytes control नहीं कर पा रहे different नहीं कर पा रहे तो इसलिए देखने को मिल रहा है COVID-19 patients में already देखने को मिल रहा है there is a higher chance of occurrence of the muc or mycos in patients whose immune system is not functioning well and since COVID-19 treatment tends to be suppress the working of the immune system it places such patients at a higher risk contract the black fungus infection इसलिए बोला जाता है COVID-19 patients में क्या होता है immune system already weak होता है और वो काफी ज़्यादा जो होता है higher risk पे रहता है अगर वो black fungus का शुकार हो जाएंगे ठीक है prevent कैसे करेंगे खुद को कैसे बचाएंगे बताओ ज़रा कैसे खुद को बचाएंगे कुछ measures हमें लेना है जिससे हम को बच सकते है cleaning ठीक है cleaning and replacement of humidifiers for those using oxygen concentrators oxygen cylinders oxygen concentrators जो use करते है उसको साफ करना उनको replace करना साथ सा time to time वो बहुत ज़रूरी है number second जो होता है strile normal slime should be used in the humidifier bottles and change daily ठीक है यह इस चीज़ को use करना है जो bottles आप use करते है mask should be disinfected daily जो आप mask use करते हो chlorine का use करते है जो भी उसको disease काजिक pathogens होते है उनको वो kill हो जाते है exactly वैसी जो आप mask use करते हो mask के उपर pores लग सकते है आपके mouth में तो नहीं आते है लेकिन pores आपके इस पे आ सकते है virus आपके mask के उपर हो सकते है तो time to time आपको क्या करना उसको disinfectant का use करना चाहिए spray करना चाहिए daily basis पे ठीक है आगे हम क्या करा हमें क्या क्या steps लेने चाहिए आपको यह पता होँ क्योंकि analysis ऐसी होती कि आपको पता होना चाहिए कि way forward क्या होना चाहिए आप क्या क्या steps लेना चाहते हो जिससे आपकी prevent कर से people with the following medical conditions should be more careful they should consistently monitor their health and also take the following prevent measures जो भी लोग जो है ठीक है जिनका यह COVID-19 है या Black Funks है वो काफी जदा careful रहने चाहिए और continuously monitor करने चाहिए खुद को ठीक है और जो health department जो है उनको भी जो है necessary steps लेने चाहिए एक patient को treat करने के लिए बहुत सारे आप अपने तरीकी से way of forward बता सकते हो diabetes patient जो होता है जिनको uncontrolled diabetes मैंने बोला diabetes millet जो होता है plus steroid usage plus COVID positive all three combined together place one under high risk of getting this infection उसके बाद those who are taking steroids should also keep checking their blood sugar level वो persons जो की steroids का use करते मैंने अभी बोला था steroids का use करते है bullet pressure जो हो तो bullet sugar level उससे बढ़ जाता है तो वो continuously अपना blood sugar level को भी check करता जाए यह नहीं कि steroids खा लेता है तो bullet sugar level यहां से बढ़ जाएगा तो उसको भी continuously आपको क्या करना चाहिए check करना चाहिए in most cases one who is not diabetic finds that after taking steroids the bullet sugar level अगर ऐसे patients भी होते जुनको non-diabetic होते लेकिन जब वो steroid का use करते है किस से बचने के लिए इस फंगस से बचने के लिए बट उनका still bullet sugar level shoot up हो जाता है up to 300 to 400 that means यह पता होना जोरू भी होना चाहिए कि जब हम steroid use करते time to time हमें अपना blood sugar level भी check करना चाहिए जुरू नहीं कि अगर हम diabetes ने तो हमें नहीं करना चाहिए अगर आप non-diabetic patient पे still उसको अपना blood sugar level check कर लेना चाहिए hence it is essential to continuously monitor one's sugar level तो इसलिए sugar level पता होना चाहिए hence diabetic patient should always monitor and control their blood sugar level यह आपका complete analysis जो है ठीक है complete हो गया related to muco muco marcosis जो भी था ठीक है क्या था यह muco or mycosis जो है यह आपका complete analysis है मैंने आपको idea दिया है किस तरीक से क्या है अब कितने cases है at present India में किस तरीक से control हो रहा है यह नहीं हो रहा है क्या इसकी कितने deaths हो गए वो time to time आपको news से भी पता चलेगा उतमें जाने की जूरूरत नहीं बट आपको aware रहना जुरूरी है कि black fungus क्या है covid 90 तो आपको पहले से पता था अब black fungus किन किन तरी से होता है किस तरीक्स होता है तो कोशिश करो मेरा message last पे यही रहेगा कोशिश करो आप students हो आप जब तक आप नहीं करोगे तो गरवाले नहीं करेंगे ठीक है आपको उनको समझाने कि बाहर मत जाओ अगर वो जिद भी कर रहे हैं बचे भी जिद करें सबी बोल रहे हम बाहर जाएंगे गुमने कि मत जाओ अगर जा रहो दो mask यूज करा हाथ जो भी है पूरा hygiene पे पूरा focus रखो so that आप बच जाओगे क्योंकि आप क्या है न इस fungal disease से क्या है तो आपका phase भी बिगड़ जाएगा आपका skin भी बिगड़ जाएगा ठीक है तो फिर अजीब सा लग रहा है तो वैसे COVID-19 patient तो थी ठीक देख रहा है अंदर से immune system जो है involved होता है लेकिन इसमें जो है इसका physical appearance भी जो है वो भी बिगड़ जाता है अगर आपको men's में आपका answer आ जाता है खासकर UPSC और KS के लिए write down a short note on muc or mycosis what are the necessary steps that should be taken to control the muc or mycosis, right what are the symptoms that can be seen on muc or mycosis तो आप इसको relate कर सकते हो COVID-19 patients के साथ और अपना answer जो है detail में लेक सकते Thank you so much for watching